Hello friends, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे Starter के बारे में। हमारे एक व्यूअर ने कमेंट किया है कि इंडस्ट्रीज में Starters को यूज़ ही क्यों किया जाता है। उनका कहना यह है कि इंडस्ट्रीज़ में जो हम DOL starter का यूज़ करते हैं, जो सबसे simplest form of Starters है, इंडस्ट्रीज़ में सबसे ज़्यादा DOL Starters ही आप यूज़ होते हुए देखेंगे। तो DOL starter में भी Motor का जो स्टार्टिंग करंट होता है, ये Motor के फुल लोड करंट का सिक्स टू सेवन टाइम्स होता है। तो Starter लगाने के बाद भी अगर आपके Motor स्टार्टिंग में six to seven times of full load current draw कर ही रही है, तो ऐसे में Starter लगाने का पर्पस सॉल्व ही कहाँ हुआ? आप Starter लगा ही क्यों रहे हैं? Starter लगाने का पर्पस क्या है आपका? इससे अच्छा तो आप एक MCB लगाकर भी Motor को ऑन और ऑफ करवा सकते थे। आपका सर्किट बहुत ज़्यादा सिंपल भी होता था क्योंकि आप सिर्फ एक MCB या MCCB को यूज़ कर रहे हैं। MCB और MCCB को ऑन और ऑफ करके आप इजीली Motor को भी ऑन और ऑफ कर सकते हैं। तो ऐसे में पूरा फीडर आप बना रहे हैं, पूरा इलेक्ट्रिकल पैनल आप लगा रहे हैं, उसमें बहुत सारी कंट्रोल वायरिंग हो रही है, इतनी कॉम्प्लेक्सिटी की रिक्वायरमेंट ही क्यों है? तो आज के टॉपिक में हम यही डिस्कस करेंगे कि इंडस्ट्रीज में क्यों एक पर्टिकुलर Starter के थ्रू ही हम Motor को रन करते हैं। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि इंडस्ट्रीज में हम जो Starters का यूज़ करते हैं, इसका पर्पस सिर्फ स्टार्टिंग करंट से रिलेटेड ही नहीं है। देखिए मैं आपको ये चीज़ क्लियर बता दूं कि DOL स्टार्टिंग में जो motor high starting current draw करती है, ये बेसिकली हाई स्टार्टिंग टॉर्क के वजह से होता है। देखिए Motor स्टार्टिंग में हाई करंट ड्रॉ कर रही है, ये बात तो बिल्कुल सही है, पर हमारा जो मेन रिक्वायरमेंट है वो हाई स्टार्टिंग टॉर्क का है। इंडस्ट्रीज में बहुत सारी एप्लीकेशंस ऐसी होती है जहां हमें हाई स्टार्टिंग टॉर्क की रिक्वायरमेंट होती है, और जिस Starter में, जिस स्टार्टिंग मेथड में आपको हाई स्टार्टिंग टॉर्क मिलेगा, उसी स्टार्टिंग मेथड में आपको हाई स्टार्टिंग करंट को भी हैंडल करना पड़ेगा। तो हाई स्टार्टिंग करंट से हमें इतना ज़्यादा नुकसान इसलिए भी नहीं है क्योंकि Motor का जो हाई स्टार्टिंग करंट होता है ये रफली एक सेकंड से दो सेकंड के बीच में ही होता है। एक दो सेकंड में ही Motor का जो हाई स्टार्टिंग करंट है ये वापस से ड्रॉप हो जाता है और फिर Motor अपने एक नॉर्मल रनिंग कंडीशन पर चलने लगती है। पर हमें जो हाई स्टार्टिंग टॉर्क की रिक्वायरमेंट है, ये हाई स्टार्टिंग टॉर्क हमें DOL starter ही प्रोवाइड करके देता है। यही रीजन है कि क्यों हम इंडस्ट्रीज में मेजोरिटी ऑफ मोटर्स को DOL Starters के थ्रू ही चलाते हैं। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं MCB और MCCB के बारे में कि क्यों हम लोग Starter के जगह MCB या MCCB का यूज़ करके Motor को ऑन और ऑफ नहीं कर सकते। तो देखिए सबसे पहला और सबसे बेसिक पॉइंट तो यही रहेगा कि अगर आप किसी Motor को MCB या MCCB के थ्रू ऑन और ऑफ करना चाहते हैं तो ये कंप्लीटली मैनुअल ऑपरेशन रहेगा। इसका मतलब ये है कि आपको खुद जाकर MCB और MCCB को ऑन करना पड़ेगा Motor को ऑन करने के लिए, और अगर आपको Motor को ऑफ करना है तो आपको खुद मैन्युअली जाकर उस MCB या MCCB को ऑफ करना पड़ेगा। आप रिमोट एक्सेस MCB और MCCB में नहीं ले सकते। वहीं अगर आप एक Starter का यूज करके किसी Motor को रन करते हैं तो उस Starter से आप रिमोट एक्सेस इजीली Motor को प्रोवाइड कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि एक कंट्रोल रूम में बैठकर भी आप Motor को ऑन और ऑफ कर पाएंगे, खुद मैन्युअली जाकर आपको कोई भी ऑपरेशन करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। ये सबसे अच्छा प्रोविजन है जो आपको Starter के केस में मिलता है, और MCB और MCCB के केस में आप रिमोट एक्सेस इजीली नहीं ले सकते। दूसरा पॉइंट दोस्तों ये है कि हमारी रिक्वायरमेंट सिर्फ Motor को ऑन और ऑफ करना ही नहीं है। अगर कोई Motor रनिंग कंडीशन में है तो मैं ये चाहता हूं कि मेरे फीडर में मुझे इंडिकेशन लैंप भी ग्लो होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि अगर रेड इंडिकेशन लैंप ग्लो हो रहा है तो मेरी Motor रनिंग कंडीशन में है, येलो इंडिकेशन लैंप लगा है तो हो सकता है Motor ट्रिप हो गई है, और ग्रीन इंडिकेशन लैंप लगा है तो इसका मतलब ये है कि आपकी Motor ऑफ कंडीशन में है। तो मेरी रिक्वायरमेंट ये भी है कि मुझे दूर से ही इंडिकेशन लैंप देखकर ये पता चले कि कौन सा फीडर रनिंग कंडीशन में है, कौन सा फीडर ट्रिप कंडीशन में है। ये चीज़ आप तभी ले सकते हैं जब आप एक पर्टिकुलर Starter के थ्रू किसी Motor को रन कर रहे हो। इसके अलावा जो आपकी एप्लीकेशंस होती है, जैसे मान लीजिए किसी Motor से मैं ऑयल का पंप रन कर रहा हूँ, अब मैं चाहता हूँ कि उस पंप में मुझे फ्लो स्विच भी लगाना है कि मुझे पता चले जो ऑयल है उसका फ्लो कितना है, मुझे उसमें प्रेशर स्विच भी लगाना है कि मुझे पता चले कि ऑयल कितने प्रेशर से फ्लो हो रहा है, मुझे उसमें आरटीडी भी लगाना है ताकि मैं ये देख सकूं कि मेरे ऑयल का टेम्परेचर कितना है। अगर ये सारे प्रोविजन आपको डीसीएस में लेने हैं, आपको कंट्रोल रूम में लेने हैं, तो आपको एक प्रॉपर सिस्टम के थ्रू ही लेना पड़ेगा। अगर आप MCB या MCCB के थ्रू एक Motor को रन करना चाहें तो Motor को ऑन और ऑफ तो आप मैन्युअली कर पाएंगे, लेकिन ये सारे प्रोविजन जो मैंने आपको बताए उसके लिए आपको एक पर्टिकुलर पैनल के थ्रू ही इसकी वायरिंग करनी पड़ेगी। आपको एक प्रॉपर फीडर लगेगा, एक प्रॉपर आईओ रैक लगेगा, जिसके थ्रू ये सभी प्रोविजन आप कंट्रोल रूम में एक्सेस करवा पाएंगे। यहाँ दोस्तों एक प्रैक्टिकल पॉइंट और भी है। अगर मान लीजिए मैं किसी MCB या MCCB के थ्रू किसी Motor को रन कर रहा हूँ और उस Motor का डायरेक्शन मुझे चेंज करना है, तो मुझे MCB या MCCB से फेज सीक्वेंस को चेंज करना पड़ेगा। अगर मेरा फेज सीक्वेंस RYB है और मेरी Motor क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रही है, अब मैं ये चाहता हूँ कि मेरी Motor एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमे, तो जो फेज सीक्वेंस RYB है इसके कोई भी दो फेज को मुझे आपस में इंटरचेंज करना पड़ेगा, जिससे मेरे Motor का डायरेक्शन भी चेंज हो जाएगा। पर वहीं अगर आप Starter के थ्रू किसी Motor को रन करते हैं तो R D O L starter लगाकर आप Motor को दोनों ही डायरेक्शन में घुमा सकते हैं। अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप Motor का डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं और इसमें आपको वायरिंग से कोई छेड़छाड़ करने की ज़रूरत भी नहीं रहेगी। तो ये भी एक बहुत अच्छा प्रैक्टिकल प्रोविजन है जो इंडस्ट्रीज में हम लोग यूज़ करते हैं। इसलिए दोस्तों अगर आपको ये सारे प्रोविजन चाहिए तो आपको एक Starter के थ्रू ही Motor को रन करवाना होता है और यही चीज़ इंडस्ट्रीज में की जाती है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, हम क्यों Starter को यूज़ करते हैं और भी कोई रीज़न आपको पता हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.